दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय संगठन ने भी अपने चार सौ पचास केंद्रीय विद्यालयों में बाल-वाटिका के तीसरे चरण हेतु प्रवेश प्रक्रिया लगभग समाप्त कर ली है। अब लिटिल फ्लावर्स जल्द ही अपने बाल-वाटिका में खिलते और खिलखिलाते नजर आएंगे। जैसा कि हम जानते हैं, हमारे मस्तिष्क का विकास तीन से आठ साल की उम्र में अति तीव्र गति से होता है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारी नवीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस ने विद्या प्रवेश एवं बाल-वाटिका की अवधारणा की है, जिसमें पाँच वर्ष की आयु से पहले ही बाल-वाटिका के माध्यम से संज्ञानात्मक, भावात्मक व मनोदैहिक क्षमताओं के विकास को उत्प्रेरित किया जा सके। इसलिए foundation literacy and numeracy F L N यानी निपुण भारत मिशन के तहत तीन महीने के खेल कूद आधारित स्कूल प्रिपरेशन मॉड्यूल की सिफारिश की गई, जिसे विद्या प्रवेश का नाम दिया गया, जिसमें तीन साल से अधिक चार साल तक की उम्र के बच्चों को प्रवेश दिया जाता है, जो बाल-वाटिका का पहला चरण है। बाल-वाटिका का द्वितीय चरण चार से पाँच साल के बच्चों के लिए तथा तीसरा चरण पाँच साल से अधिक उम्र वालों के लिए है। मेरी तरफ से इस वाटिका के समस्त फूलों तथा केंद्रीय विद्यालय संगठन एवं इसके समस्त कर्मचारियों को मेरी अर्थात रोबोट शालू की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।